असना वालेको वियार्स यह मुम्मध असीब है और इनका जो खरगोश है वो बीमार पड़ गया है तो अब इसको जो है ना इसकी आंखे जो है ना उसकी बंद हो गई है आप देख सकते हैं आँखे इनकी बंद को गई अब जो हुए हम इसका इलाज करेंगे यह सेट हो जाएगा और इसकी आँखे ठीक हो जाएगी और मोमध असीब छोड़ो मैं डॉक्तर हो गोड़ोंगा तूम कंपांडर हो क्या हो तूम कंपांडर ओके मोमध असीब जिन आउं देखो आप इसका यह बहुत कमजोर हो गया है आप इसको सेट करेंगे यह दे हमें अपना आप आप इलाज करोगी चलो आराम से इसका इलाज शुरू है का इसका एक जो निए का निकला या एक मधस्ट शाब ठीक हो जाए गा थीख हो गया यह एक स्ट हो गया दूसरा दूसरा करें जाइगा करें ना इसको करें इसकी बंद, भाए एँ खोलें इसकी आंखी एंक खोलें यह बहुत अच्छा इस ने आफ जो विछ ना सेट कर दिये अब यह दूसरी सेट करेंगा पहली के लिए क्लेपिंग करो गुट गुट अब दूसरी आंग जो इसकी सेट कर यह लो वह लसी यह कंपाउंडर हमारा बोच सकते हैं और यह ना पता नहीं काफी प्रेशन को यह इसने ठीक किया है बटा लगा इसको सेट करो गुट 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 मालिश करो थोड़ी इसकी गुट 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 इसको लगाओ तुड गुट सफेटर सकी लिखालो यह गुट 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 सही-सवी इसमें यह लगाई यह हमारा खरगोश है बीमार पड़ गया है इसका हम आप्रेशन कर रहे हैं रिखेंगे यह गुमेगा फेरेगा रिपिंग और लाशी कर लिए यह इसने दोनों कान निकाल दिये यह सेट हो गया है अब जो है इसकी जो पिछे वाला जो बेसा है वह इसकी यह एक टांग इसकी टांग का प्रेशन कर थोड़ा इसमें बहुत चोट या यह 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 बिसोड़ा गया अब यह खोड देखूं एक इसकी आख यह आप देख सकते हैं पहले यह आख नहीं थी अब यह आख रेकल गई है और यह जो रही है अपको श्ट्रीक हो गया क्या हो गया ठीक हो गया यह देखो डांपांस कर गाए अब का आई क्र गब खी प्लेप गडिवा खीं यह जावी क्रेप्ट रेख।